नमस्कार, Bansal Vastu research and coaching centre में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर विपिन बंसल, vastu कंसल्टेंट। आज मैं आपको मेन गेट यानी मुख्य द्वार के बारे में बताना चाहूँगा। वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको अपने घर के अंदर मुख्य द्वार कहाँ कैसे लगाना चाहिए और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। आपका अपना प्लॉट है और नॉर्थ यानी उत्तरमुखी है और उसमें आपको अपना मुख्य द्वार यानी मेन गेट कहाँ किस दिशा में लगाना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको अपने प्लॉट में मुख्य द्वार लगाने का जो स्थान बनाना चाहिए वो स्थान आपको नॉर्थ सेंटर से नॉर्थ ईस्ट तक, इस जोन में आप अपना मुख्य द्वार यानी मेन गेट लगा सकते हैं। नॉर्थ में यानी उत्तर दिशा में मेन गेट लगाने से घर के अंदर धन दौलत आने के साधन बन जाते हैं, बच्चों का भविष्य अच्छा बन जाता है। आप नया काम करना चाहते हैं तो उत्तर दिशा में मेन गेट लगाने से उस जगह पर काम करने से हमेशा ही अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं, क्योंकि कोई भी काम करते हैं तो हर काम के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है और पैसा हमेशा ही उत्तर दिशा देती है। उत्तर दिशा में यदि vastu दोष नहीं होगा, यहाँ पर आप अपना मुख्य द्वार लगा लेते हैं तो उससे हमेशा ही पैसे आने के साधन बन जाते हैं और पैसे आते हैं। अब मुख्य द्वार यानी मेन गेट लगाते समय किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब आप यहाँ पर नॉर्थ में मेन गेट लगाते हैं, मुख्य द्वार लगाते हैं, तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए मुख्य द्वार आपका लाइट वेट का होना चाहिए, हल्का होना चाहिए। और जब आप मेन गेट लगाएं तो मेन गेट के जो पिलर है वो हमेशा ही दीवार के लेवल के बराबर होने चाहिए। दीवार से यदि आपके पिलर हैवी हो जाते हैं, मोटाई में ज़्यादा हो जाते हैं, तो उसके कारण vastu दोष बन जाता है, जिसके कारण आपके घर के अंदर जो प्रॉपर धन दौलत पहुंचनी चाहिए वो प्रॉपर धन दौलत नहीं आती। और इसी के साथ आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जब आप मेन गेट नॉर्थ में लगाते हैं तो मेन गेट की जो ऊंचाई है वो आपकी कंपाउंड वॉल यानी बाउंड्री वॉल के बराबर होनी चाहिए, चार दीवारी के बराबर होनी चाहिए। यदि मेन गेट आपका ऊंचा हो जाता है तो उससे भी vastu दोष बन जाता है। कभी भी मेन गेट के ठीक सामने कोई पेड़ या इलेक्ट्रिक पोल या ट्रांसफार्मर नहीं आना चाहिए, क्योंकि जब भी मेन गेट के सामने कोई पेड़ आता है, खंबा आता है, इलेक्ट्रिक पोल आता है या ट्रांसफार्मर आता है तो उसके कारण vastu दोष बन जाता है, वो द्वारवेद कहलाता है। तो इसलिए हमेशा ही मेन गेट लगाते समय इन बातों का जरूर ध्यान रखें। अब इसी में मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा। आपका प्लॉट नॉर्थ फेसिंग है और आप अपनी बिल्डिंग वेस्ट की दीवार पर बनाते हैं। नॉर्थ में भी ओपन एरिया रखते हैं, ईस्ट में भी ओपन एरिया रखते हैं और साउथ में भी ओपन एरिया रखते हैं। तो उसमें ध्यान रखना है, साउथ में ओपन एरिया कम होना चाहिए और नॉर्थ में ओपन एरिया ज़्यादा होना चाहिए। और ऐसे ही ईस्ट में पूर्व दिशा में भी ओपन एरिया ज़्यादा रखेंगे तो हमेशा ही घर में खुशहाली बढ़ती है, परिवार की भी बढ़ोतरी होती है, मान सम्मान भी मिलता है और धन दौलत भी आती है। अब जो आपकी बिल्डिंग बनेगी उस बिल्डिंग में आपके घर के अंदर की एंट्रेंस कहाँ बनानी चाहिए, किस दिशा में बनानी चाहिए, यहाँ पर दो ऑप्शन बनती है। एक तो ऑप्शन ये बनती है कि आप बनी बिल्डिंग के नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट जोन में यहाँ से भी आप अपनी एंट्रेंस कर सकते हैं, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से यहाँ से भी आप अपने घर के अंदर एंट्रेंस कर सकते हैं, और ऐसे ही ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर इस भाग से भी आप अपने घर के अंदर एंट्रेंस कर सकते हैं। ये एंट्रेंस आपके घर के लिए हमेशा ही फायदेमंद रहेगी, हमेशा ही शुभ रहेगी। मान लीजिए आपका अपना घर बना हुआ है और आपका अपना मुख्य द्वार नॉर्थ वेस्ट में, यहाँ पर आपका अपना मुख्य द्वार लगा हुआ है, तो ये मुख्य द्वार हमेशा ही पैसे की तरफ से तंगी लेकर आता है, काम में रुकावटें आती है और कहीं ना कहीं घर में जो महिलाएं हैं उनका स्वभाव भी चिड़चिड़ा रहता है, घर के अंदर झगड़े होने के कारण भी बनते हैं और आप अपने पैसे को बेवजह गलत जगह खर्च कर देते हैं, चाहे कारण कुछ भी बने। नॉर्थ वेस्ट में नॉर्थ वॉल पर कभी भी मेन गेट नहीं लगाना चाहिए। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं और आप हमारे यहाँ से vastushastra के अनुसार अपने घर का मैप बनवाना चाहते हैं तो मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ Site Visit के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो Site Visit के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेगी, पेड रहेगी। आप मेरी vastu से संबंधित और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और वेबसाइट का लिंक डाला हुआ है। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।